यार, क्या हालचाल? पैसे की तंगी हो रही है? कॉलेज की फीस भरनी है, नया फोन लेना है, या फिर बस जेब खर्च के लिए मां बाप से हाथ फैलाने का मन नहीं कर रहा? टेंशन मत लो यार, आज मैं तुम्हें बताऊंगा आठ ऐसे तरीके जिनसे तुम बिना किसी खास कौशल के भी पैसे कमा सकते हो। हां, तुमने सही सुना। चाहे तुम स्टूडेंट हो, हाउसवाइफ हो, या फिर बस कोई ऐसा इंसान जो घर बैठे पैसे कमाना चाहता है, यह वीडियो तुम्हारे लिए है। तो तैयार हो जाओ अपने अंदर के बिजनेसमैन को जगाने के लिए, क्योंकि आज हम सीखेंगे पैसे कमाने के कुछ जुगाड़। और हां, वीडियो को पूरा देखना, कहीं ऐसा ना हो कि कोई जरूरी बात मिस कर दो। सबसे पहले बात करते हैं डेटा एंट्री की। यार, ये एकदम सिंपल काम है। जैसे तुम व्हाट्सएप पर अपनी गर्लफ्रेंड को मैसेज करते हो ना, वैसे ही कंप्यूटर पर कुछ डेटा टाइप करना होता है। बस फर्क इतना है कि यहां तुम्हें प्यार भरे मैसेज नहीं, बल्कि कुछ नंबर्स, नाम या ऐसी ही कुछ बोरिंग चीजें टाइप करनी होती हैं। लेकिन अच्छी बात यह है कि इसके लिए तुम्हें कोई खास स्किल्स की जरूरत नहीं होती, बस थोड़ी बहुत टाइपिंग आनी चाहिए। और हां, कंप्यूटर चलाना तो आता ही होगा, वरना वीडियो कैसे देख रहे हो यार। इंटरनेट पर बहुत सी वेबसाइट्स हैं जो freelance data entry jobs offer करती हैं। तुम बस साइन अप करो और काम शुरू करो। पैसे तो कम मिलेंगे, ये मानता हूं, लेकिन कुछ तो करने से कुछ नहीं तो अच्छा है ना। कम से कम रिचार्ज के लिए तो पैसे आ ही जाएंगे। और हां, अगर तुम्हारी टाइपिंग स्पीड अच्छी है तो तुम और भी ज्यादा पैसे कमा सकते हो। तो देर किस बात की, आज ही डेटा एंट्री की दुनिया में कदम रखो। अब बात करते हैं एक और मजेदार तरीके की, जिससे तुम बिना कुछ खास किए पैसे कमा सकते हो। ऑनलाइन सर्वे। हां यार, तुमने सही सुना। बड़ी बड़ी कंपनियां अपने प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को और बेहतर बनाने के लिए लोगों से उनकी राय जानना चाहती हैं और इसके लिए वो पैसे देने को भी तैयार रहती हैं। तुम्हें बस करना यह है कि कुछ वेबसाइट्स या ऐप्स पर साइन अप करना है जो ऑनलाइन सर्वे ऑफर करते हैं। फिर वो तुम्हारी प्रोफाइल और रुचि के हिसाब से तुम्हें अलग अलग सर्वे भेजेंगे। तुम्हें बस अपनी राय देनी है और बदले में पैसे कमाने हैं। ज्यादातर सर्वे में 10 से 20 मिनट लगते हैं और हर सर्वे के बदले में तुम कुछ रुपए से लेकर कुछ सौ रुपए तक कमा सकते हो। सही सुना तुमने यार, घर बैठे आराम से बैठकर चाय की चुस्की लेते हुए बस अपनी राय देकर पैसे कमाओ। क्या कहना, जिंदगी हो तो ऐसी। अब मान लो तुम्हारे पास ज्यादा टाइम नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ पैसे कमाने हैं, तो टेंशन मत लो यार, क्योंकि माइक्रो टास्क है ना, ये ऐसे छोटे मोटे काम होते हैं जिन्हें करने में बस कुछ मिनट लगते हैं। जैसे कि किसी इमेज को कैटेगराइज करना, किसी टेक्स्ट का अनुवाद करना, या फिर किसी वेबसाइट को रेट करना।
ये काम सुनने में बोरिंग लग सकते हैं, लेकिन यार पैसे तो पैसे होते हैं ना। और अच्छी बात यह है कि ये काम तुम कभी भी कहीं भी कर सकते हो। बस तुम्हारे पास एक स्मार्टफोन या लैपटॉप होना चाहिए और इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। बहुत सी वेबसाइट्स और ऐप्स हैं जो माइक्रो टास्क ऑफर करते हैं। तुम बस साइन अप करो, काम चुनो और पैसे कमाओ। हाँ, इतना सिंपल है यार। तो देर किस बात की, आज ही माइक्रोटास्किंग शुरू करो और अपनी जेब गरम करो। चैप्टर चार, लिखो और कमाओ। अगर तुम्हें लिखने का शौक है तो यार तुम तो सोने की चिड़िया पाल रहे हो, क्योंकि आजकल फ्रीलांस राइटिंग की बहुत डिमांड है। Websites, blogs, social media platforms, हर जगह कंटेंट की जरूरत होती है और इसके लिए वो लोग अच्छे राइटर्स को ढूंढ रहे होते हैं। तुम्हें बस करना यह है कि अपनी राइटिंग स्किल्स को थोड़ा निखारना है और कुछ फ्रीलांस प्लेटफॉर्म्स पर अपनी प्रोफाइल बनानी है। फिर तुम अलग-अलग क्लाइंट्स के लिए articles, blog posts, website content, social media captions और भी बहुत कुछ लिख सकते हो। और हां, पैसे की बात करें तो जितनी अच्छी तुम्हारी राइटिंग होगी उतने ज्यादा पैसे कमाओगे। तो देर किस बात की, अपनी कलम उठाओ या फिर कीबोर्ड पर उंगलियां चलाओ और लिख डालो अपनी कामयाबी की कहानी। चैप्टर पांच, कैशबैक और रिवॉर्ड्स। खर्च करो और कमाओ। यार, क्या तुम जानते हो कि तुम खर्च करके भी पैसे कमा सकते हो? हां, तुमने सही सुना। कैशबैक और रिवॉर्ड ऐप्स की मदद से तुम अपनी रोजाना की खरीदारी पर पैसे बचा सकते हो और साथ ही साथ कुछ अतिरिक्त पैसे भी कमा सकते हो। बहुत से ऐप्स हैं जो तुम्हें online shopping, restaurant booking, movie ticket booking और भी बहुत कुछ पर कैशबैक और रिवॉर्ड्स ऑफर करते हैं। तुम्हें बस इन ऐप्स के जरिए अपनी खरीदारी करनी है और बदले में तुम्हें कैशबैक या रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, जिनका इस्तेमाल तुम बाद में और भी खरीदारी करने के लिए कर सकते हो। कुछ ऐप्स तो तुम्हें रेफरल बोनस भी देते हैं, यानी कि अगर तुम अपने दोस्तों को ये ऐप्स इस्तेमाल करने के लिए रेफर करते हो तो तुम्हें और भी ज्यादा रिवॉर्ड्स मिलेंगे। तो देर किस बात की, आज ही कुछ कैशबैक और रिवॉर्ड ऐप्स डाउनलोड करो और स्मार्ट तरीके से खरीदारी शुरू करो। चैप्टर छह।
यार, एक बात बताओ, तुम्हारे घर में भी ऐसा कोई सामान तो नहीं पड़ा है जो सालों से इस्तेमाल नहीं हुआ? पुराने कपड़े, किताबें, इलेक्ट्रॉनिक्स, खिलौने, कुछ भी। अगर हाँ, तो यार ये कबाड़ नहीं बल्कि तुम्हारे लिए कमाई का जरिया है। आजकल बहुत सी वेबसाइट्स और ऐप्स हैं जहां तुम अपना पुराना सामान बेच सकते हो। O L X, क्वाइकियार, फेसबुक मार्केट प्लेस, ये सब तो सुना ही होगा। बस अपने सामान की फोटो खींचो, एक अच्छी सी डिस्क्रिप्शन लिखो और उसे इन प्लेटफॉर्म्स पर लिस्ट कर दो। तुम्हें यकीन नहीं होगा कि लोग किस चीज के लिए पैसे देने को तैयार रहते हैं। तो देर किस बात की, अपने घर की सफाई करो, कबाड़ बेचो और कुछ पैसे कमाओ। चैप्टर सात। अगर तुम्हें घूमने फिरने का शौक है और साथ ही साथ कुछ पैसे भी कमाने हैं तो डिलीवरी सर्विस तुम्हारे लिए एक बढ़िया ऑप्शन हो सकती है। आजकल बहुत सी कंपनियां जैसे कि Zomato, Swiggy, Dunzo delivery partners hire कर रही हैं। तुम्हें बस करना यह है कि इन कंपनियों के साथ रजिस्टर करना है और फिर तुम अपने हिसाब से टाइम स्लॉट चुनकर खाना, ग्रोसरी या दूसरा सामान लोगों के घर पहुंचा सकते हो। जितना ज्यादा काम करोगे उतने ज्यादा पैसे कमाओगे। और हां, सबसे अच्छी बात यह है कि इसके लिए तुम्हें किसी खास क्वालिफिकेशन की जरूरत नहीं है। बस तुम्हारे पास एक स्मार्टफोन, एक व्हीकल, बाइक या स्कूटी और ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तो देर किस बात की, आज ही डिलीवरी पार्टनर बनो और अपनी कमाई शुरू करो। चैप्टर आठ। अगर तुम्हें लगता है कि ऊपर बताए गए तरीके तुम्हारे लिए नहीं हैं और तुम कुछ बड़ा करना चाहते हो तो यार बिजनेस करने से बेहतर क्या होगा। और अच्छी बात यह है कि इसके लिए तुम्हें कोई बड़ा निवेश करने की जरूरत नहीं है। तुम अपने घर से ही किराना या घरेलू सेवाओं का बिजनेस शुरू कर सकते हो। अगर तुम्हारे आसपास कोई दुकान या छोटी जगह है तो तुम वहां से किराना सामान बेच सकते हो, या फिर तुम लोगों को घर घर जाकर घरेलू सेवाएं दे सकते हो, जैसे कि साफ सफाई, कपड़े धोना, खाना बनाना वगैरह। शुरुआत में थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन एक बार बिजनेस चल पड़ा तो फिर मजे ही मजे हैं। तो देर किस बात की, अपने अंदर के बिजनेसमैन को जगाओ और अपनी किस्मत खुद लिखो। तो यार ये थे आठ आसान तरीके जिनसे तुम बिना किसी खास कौशल के भी पैसे कमा सकते हो। अब कोई बहाना नहीं चलेगा कि पैसे नहीं हैं या फिर जॉब नहीं मिल रही है। बस थोड़ी सी मेहनत और लगन की जरूरत है और तुम भी अपनी जिंदगी में कामयाबी हासिल कर सकते हो। याद रखना यार, कोई भी काम छोटा या बड़ा नहीं होता। जरूरी है कि तुम जो भी करो दिल से करो। और हां, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करो ताकि वो भी पैसे कमाने के ये जुगाड़ सीख सकें।
चलो यार, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए आइडियाज के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।